रोज़ रोज़ जलते हैं पर अभी तक खाक ना हुए, अजीब से ख्वाब हैं जो अभी तक राख ना हुए। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ दिव्या अनेजा और आज एक बार फिर से आपके सामने लाई हूं, आपको मिलवाने लाई हूं कुछ ऐसे ही सितारों से जिन्होंने एक ऐसा मुद्दा उठाया है जिस मुद्दे से आपका जुड़ना ज़रूरी है, हमारा जुड़ना ज़रूरी है, क्योंकि बात ही ऐसी है। और ये मुद्दा क्या है अगर मैं आपको बता दूंगी तो हो सकता है उतना प्रभाव ना पड़े, उतना इम्पैक्ट ना पड़े, लेकिन इस फिल्म की स्टार कास्ट से जानना चाहेंगे कि ये मुद्दा क्यों चुना। फिल्म का नाम है सिया। सिया की पूरी स्टार कास्ट हमारे साथ है और जिन्होंने ये फिल्म बनाई है आज वो भी हमारे साथ हैं। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का।
धन्यवाद।
Thank you.
मैं विनीत जी सबसे पहले तो आपसे जानना चाहती हूँ, अक्सर देखा जाता है कि जहाँ पर एक अच्छा मुद्दा होना और एक अच्छा टॉपिक सिलेक्ट करने की बात हो तो विनीत जी का नाम सबसे पहले आता है। मैंने पहले भी आपकी फिल्म्स देखी हैं, उसमें भी जो मुद्दा रहा है, कंटेंट रहा है, आपने ऑलवेज अपने कंटेंट के ऊपर काम किया है, बजाय कि अपनी एक स्टार वाली इमेज बनाने के। आपने एक्टिंग के ऊपर काम किया है और उस एक्टिंग के ज़रिए बहुत अच्छे-अच्छे संदेश दिए हैं। तो आपको कैसा लग रहा है इस फिल्म के साथ जुड़ के?
अच्छा लग रहा है और थैंक्स टू फिल्म मेकर्स कि वो uh, भरोसा दिखाते हैं तो मौके बनते हैं और जब मौका बनता है तो मैं लपक लेता हूँ।
जी, क्या बात है।
तो इस बार भी ऐसा ही है।
जी पूजा, फिल्म से आप जुड़े, आ, मैं कहती हूँ आपकी आंखें जितना बयान कर रही हैं ना उस किरदार को, शायद शब्द भी नहीं कर पाएंगे। ये इंटेंसिटी कैसे क्रिएट की अपने अंदर, वो कैसे वो फील लेके आए? क्या आप शुरू से ही सीरियस रहने वाले हैं या आपका अपना नेचर कैसा है, उसे कैसे इस रोल के साथ कनेक्ट किया?
तो पहली बात, ये रोल जब मैंने सुना था नरेशन में तो मुझे कहीं ना कहीं समझ में आ गया था कि ये रोल कहीं ना कहीं मेरे जैसा ही है। मैं रियल रियल लाइफ में भी काफ़ी कम बात करती हूँ, हाँ, और थोड़ी सीरियस ही रहती हूँ मैं। हंसी मजाक थोड़ा चलता रहता है लेकिन ज़्यादातर मैं सीरियस ही रहती हूँ, तो इसलिए शायद मैं इस कैरेक्टर से कनेक्ट कर पाई।
मनीष जी, बहुत बहुत शुक्रिया कि ऐसा मुद्दा बनाने की हिम्मत दिखाई।
Thank you.
बहुत कम ऐसे मुद्दे उठते हैं और ये आप लेके आए हैं, इसके लिए आपको कितनी रिसर्च करनी पड़ी?
हमने लगभग दो साल लगाए स्क्रिप्ट को डेवलप करने में, रिसर्च करने में, केस स्टडीज़ पढ़ी, अखबारों के क्लिपिंग्स निकाल निकाल के दो दो साल के पढ़े उस केस पे। दो तीन रेप सर्वाइवर से मिले, तीन उनके साथ समय बिताया, कोर्ट में जा जा के बैठे।
जी।
एक दिन तो ऐसा था जिस दिन सोलह रेप केसेस थे और हाई कोर्ट, और वहाँ पे आधे घंटे में निपटारा हो गया उन सोलह का। निपटारा इन द सेंस कि bail reject, bail reject, bail reject, सोलह केसेस ख़त्म हुए। वो सारा देखा मैंने और काफ़ी कुछ देखने, समझने, सुनने, पढ़ने के बाद ये प्रारूप स्क्रीन प्ले जो आपके सामने आया वो आया और आ, लगा कि बस इतना ही कुछ दिखाना चाहिए, इतना ही दायरा रख करके अगर ये बात हम अच्छे से कर पाएँ, ढंग से कर पाएँ तो शायद कुछ अच्छा निकल के आएगा।
अच्छा, इससे पहले मैं और सवाल पूछूं, आप लोगों के लिए कुछ संदेश हैं, कुछ लोगों ने संदेश भेजे हैं, वो मैं पढ़कर आप लोगों को बताना चाहूँगी और उसके बाद आपके रिएक्शन ज़रूर जानना चाहूँगी। अनदर साउथ रीमेक, ये कहा है एम जे साजिद, एम डी साजिद ने। क्या ये सच में एक रीमेक है?
अनदर साउथ रीमेक
नहीं, ईस्ट
राइट, यस।
Siya? नहीं नहीं, ये एकदम जैसे गुलाब होता है ना,
नहीं नहीं, अभी तो मैं किए हैं।
हम्म
गुलाब गुलाब होता है, रीमेक नहीं होता है, ये वैसी फिल्म है।
जी।
वैसे मैं बताऊं कि ये जो कहानी है साउथ ईस्ट वेस्ट नॉर्थ में सब हो रखी है, तो सब जगह का ये एक एक वो पैटर्न है, तो उसको ही बनाया हमने।
हम्म हम्म
बाकी जिन्होंने ये लिखा है उनको ये बोलूँगा, आप ज़रूर देखिएगा और आप अपने वक्तव्य की सत्यता खुद जांच करिएगा।
क्या बात है। अ, एक और कमेंट आया है, हिला दिया यार इस ट्रेलर ने, ये समर्पित ने लिखा है और उन्नाव केस आगे लिखा है।
मनीष सर ज़्यादा बेहतर इसका जवाब देंगे।
नहीं, जो हमने अभी एक्सप्लेन किया कि ऑफ कोर्स एक चार केसों में एक केस उन्नाव भी था, बट और भी दूसरे तीन केस और थे जिसको हमने रेफ़र किया।
जी।
और अब अब बनाने के बाद भी आगे के जो स्क्रीन पे लिखने के बाद भी कई ऐसे केसेस आए हैं जिसको हम पढ़ते हैं तो हमको लगता है कितनी सिमिलैरिटी है, तो काफ़ी कुछ मिलता जुलता ही तरीका है ये।
हम्म हम्म एक और सर कमेंट है आपके लिए, ये धानावत करके कुछ है, धनावत करके शायद, अ, उन्होंने लिखा है, now this is how you present a trailer, created hype and curiosity, loved it, Vineet you rock, Manish ji good job in terms of topic and story selection.
Thank you.
Thank you.
Next है, अ, ये फिल्म यूपी में है, उन्नाव डिस्ट्रिक्ट में लड़की के साथ जो हुआ है उस पर है। दोस्तों इसको ज़्यादा से ज़्यादा देखो, देश की हकीकत है। जय हिंद।
जय हिंद।
जय।
लग रहा है कि लोगों का सपोर्ट मिल रहा है।
बिल्कुल, और मैं इसमें पूजा की तारीफ़ करना चाहूँगा कि इसने बहुत ही खूबसूरती से अपने किरदार को निभाया है और ये इसकी डेब्यू फिल्म है, तो ज़रूर जाइए देखिए, ये एक ज़रूरी फिल्म है।
जी
जय हिंद।
बिल्कुल। अ, अतुल बोल रहे हैं, don't miss this masterpiece, it is very rare to see this type of movies in Bollywood, please support them, they worked really hard.
अगेन thank you बोल सकते हैं हम।
बिल्कुल, फिल्म एक्चुअली बहुत मेहनत से बनती है।
सर, कुछ अच्छी चीज़ें होती हैं ना, उनको जान के देखिए हमें तसल्ली मिलती है कि हमने जो काम किया है वो सेटिस्फैक्शन मिलती है। ऐसा ही एक भारतीय हैं, उन्होंने लिखा है, something so genuine, so satisfying after a long time, don't miss this. So ये बहुत अच्छे अच्छे com- जी, ये बहुत अच्छे अच्छे कमेंट्स हैं।
Thank you so much.
जब मैं भी कमेंट्स पढ़ रही थी, मैं देखना चाहती थी कि इस फिल्म को आ, क्या लोगों का सपोर्ट मिल रहा है। नहीं, शायद ही कोई ऐसा व्यक्ति था जिसने नेगेटिव कमेंट किया था, अदरवाइज सबके पॉजिटिव कमेंट्स थे। इस फिल्म को लेकर फिर से बात करना चाहेंगे। siya, एक ऐसा मुद्दा जिसकी कहानी आपने इसमें दिखाई है। सर, आपको क्या लगता है जिसे अभी तक न्याय नहीं मिला, इस फिल्म के बाद क्या उनको न्याय मिल पाएगा? क्योंकि अब उनकी शादी हो चुकी है, आपने ही बताया, और उनके बच्चे हैं, अब उनकी काफ़ी एज हो चुकी है।
नहीं, वो जो किस्सा था वो अलग है, कई कहानियां एक्चुअली हम हम खुद कंफ्यूज हो जाते हैं, बट the point is कि इस फिल्म से अब कुछ प्रक्रिया बहुत तेज हो जाएगी, ऐसी कोशिश नहीं हमारी।
जी। हम्म।
हमारी कोशिश बहुत सीधी सी थी, हम सब ने मिलके ये कोशिश करी है कि लोगों को, जो ये पीड़ित लोग हैं, जो परिवार है, उनका दर्द पहुंचाएं, दर्द को महसूस कराएं और अवेयरनेस जगाएं कि भाई ये दर्द भी समझो, देखो, और जिससे जो बन पड़ता है वो अपने लिए तो सोचते हैं, उनके लिए भी सोच के कुछ कदम उठाएं।
हम्म। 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 हम्म।
अब वो पुलिस महकमा हो, चाहे जुडिशरी हो, चाहे पॉलिटिशियन हो, चाहे समाज के हम लोग हों जो खड़े रहते हैं, तो उनको कुछ करना होगा और यही एक छोटी सी कोशिश है, इससे ही बदलाव आएगा।
हम्म। बिल्कुल। पूजा, बीइंग अ फीमेल आपसे मैं पूछना चाहती हूँ, बहुत सारे हमारे ऐसे पॉलिटिशियंस हैं, बहुत बुरा लगता है उनकी ऐसे बयान सुन के कि अगर उस लड़की का रेप हुआ है तो उसकी गलती है, उसने जीन्स पहनी थी।
जी, मैं इसमें बोलना चाहूँगी कि मेंटालिटी की प्रॉब्लम है। मेंटालिटी सुधरना चाहिए लोगों की, क्योंकि जब तक मेंटालिटी नहीं सुधरेगी और जो हम जैसे कई हद तक मैंने सुना है कि आज आज की जनरेशन में भी, पहले की जनरेशन में भी लड़कों को बहुत गलत सीख दी जाती है कि आपको पूरी छूट है, लड़की को छूट नहीं है। लेकिन और डिफरेंसेस आज भी हैं, जैसे मेरे ही कुछ रिलेटिव्स में डिफरेंसेस चलते हैं, तो वो चीज़ गलत है, नहीं होनी चाहिए।
हम्म। राइट।
तभी आपकी मेंटालिटी सुधरेगी, तभी शायद समाज में कुछ बदलाव आएगा।
नहीं, हकीकत है, क्योंकि आपने जैसे कि बात कही कि लड़कियों के लिए कुछ बाउंड्रीज तय कर दी जाती है माँ बाप की तरफ से ही। विनीत, आप भी इस चीज़ से वाकिफ़ होंगे कि अपने घर से हमें शुरुआत करनी चाहिए। आप सभी माँ बाप को एक संदेश ज़रूर दें कि क्या हमें एक बेटी को पढ़ाना चाहिए या एक बेटे को पढ़ाने की ज़रूरत है?
आ, मैं इस सवाल पे बाद में आता हूँ। इसके पहले आपने जो एक सवाल पूछा कि पॉलिटिशियंस, मुझे लगता है जनरलाइज नहीं करना चाहिए किसी चीज़ को, क्योंकि एक एक नेता की लाइफ आसान नहीं होती।
जी। ठीक।
एक दिन में एक नेता जो है, आ, हम साधारण लोग जो हैं शायद एक दिन में दो या तीन जगह शादी या विवाह में जाना होता है। एक नेता कम से कम एक दिन में, लगन जिस दिन होती है ना, तीस या पैंतीस जगह पे जाता है।
तो मतलब इसका मतलब जी।
मैं मैं नहीं मैं मैं आ रहा हूँ, मैं उस, क्या हो गया है ना कि आ, किसी के काम को जनरलाइज करके डिग्रेड नहीं करना चाहिए।
हम्म।
बहुत नेता हैं जो बहुत ईमानदारी से बहुत अच्छा कर रहे हैं,
हम्म।
उसमें बेहतर दिशा में बढ़ने की ज़रूरत है।
हम्म।
किसी एक नेता के सेंटेंस से हम हर नेता को डिग्रेड नहीं कर सकते।
मैंने हर नेता की बात नहीं की।
मैं हाँ मैं एक बात बोल रहा हूँ, ठीक।
जी।
तो मुझे लगता है कि जब भी हम किसी चीज़ को कहें तो इन टोटलिटी कभी जनरलाइज करके किसी चीज़ को कहने से बचें।
हम्म। राइट।
उसमें बहुत सारे लोग हैं, बहुत मेहनत करके बहुत कुछ कर रहे हैं।
हम्म।
एक नेता ना न जाने कितने लोगों की एप्लीकेशन पढ़ता है, सिग्नेचर करता है, उनकी ज़िंदगी में कुछ बदलाव आता है।
राइट।
तो ऐसे भी बहुत सारे लोग हैं जो कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, लेकिन कुछ एक लोगों की वजह से गंदगी भी है।
हम्म। राइट।
उस पर्टिकुलर लोगों को एक्नॉलेज करने की ज़रूरत है और ये उनको फाइंड आउट करने की ज़रूरत है ये कौन लोग हैं, ताकि ये स्प्रेड कम हो। अब मैं आता हूँ आपके दूसरे सवाल पे, अब आप उसे दोहरा लीजिए, फिर मैं उसे।
जी। मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहती हूँ सर, जैसे कि आपने नेता वाली बात कही, मैंने किसी को पॉइंट पॉइंट आउट नहीं किया था स्पेसिफिकली, लेकिन ऐसी चीज़ें हुई हैं। और अ, मेरा जो दूसरा सवाल था वो ये था कि क्या हमें लड़कियों को पढ़ाने की, शिक्षा देने की वाकई में ज़रूरत है या हमें लड़कों को शिक्षा देने की ज़रूरत है?
हम्म आ, हमें नज़र बदलने की ज़रूरत है अपनी।
ठीक है।
जो हमारी नज़र है और उस नज़र में जो नज़रिया हमने बना रखा है कि लड़की ये काम करेगी, लड़का ये काम करेगा, ये काम लड़की नहीं करेगी, इस काम के लिए लड़के को लगा दो, इसमें बदलाव की ज़रूरत है।
हम्म। राइट।
और अगर आज से हम साठ सत्तर साल पहले चले जाएं तो ये बहुत बदला है, बहुत बदला है। मेरे मम्मी की जब शादी हुई थी तो सोलह साल की थी, है ना। तो चीज़ें बहुत बदली हैं, लेकिन अभी भी बहुत बदलाव की ज़रूरत है और वो बदलाव घर से ही होता है।
जी।
हमें अपने आसपास, अपने परिवार में जो कंट्रीब्यूट कर सकते हैं बेहतर दिशा में करें, बहुत कुछ बदल जाएगा।
बिल्कुल, ज़्यादा समय नहीं लूँगी, जाने से पहले मैं चाहूँगी एक आपकी फ़िल्म का जो गाना है, बेहद खूबसूरत सा गाना है, जिसको सुनते ही मन करता है इसे रिपीट पे लगा लो। दो लाइनें शुरू होते ही उस गाने में जो सुकून है ना, वो मिलता है। उस गाने के बारे में बताइए कि वो फ़िल्म में कैसे ऐड किया?
ये सर की चॉइस थी।
दोहा की बात कर, कबीर के दोहे।
जी।
कबीर के दोहे हमेशा समसामयिक लगते हैं, कॉन्करेंट लगते हैं। आप कभी भी पढ़ लीजिए, उसमें इतनी डेप्थ है कि लगता है कि, और कोई भी सीन चला के उसको पढ़ लीजिए तो आपको लगता है इसी के लिए लिखा हुआ है।
जी।
तो शुरू से ही मेरे जहन में था, दिमाग में था कि मुझे कहीं ना कहीं दोहों को यूज़ करना है। और जब ये ये सीन लिखा गया था तो उस समय मुझे लगा कि यहाँ पे बैकग्राउंड में दोहे आने चाहिए जो कम्युनिकेट करेगी, स्टोरी को आगे बढ़ाएगी।
राइट।
तो इसलिए वो है वहाँ पे। और बहुत सुंदर तरीके से मौसमी करके सिंगर है, उसने उसको वॉइस दी है और अनिल अधिकारी ने उसको म्यूज़िक दिया है और बहुत ही कर्णप्रिय है जैसा आप बोले, और, और दिल में उतरता है।
जी। जी। वाह।
इनफैक्ट हम लोग जब शूट कर रहे थे तो रेफरेंस ऑडियो बज रहा था।
बज रहा था।
अच्छा,
It was not lip sync, it is not lip sync, but वो reference audio for the mood.
hmm, हम्म।
आपकी आवाज़ भी हमने सुनी है, बहुत खूबसूरत आवाज़ है।
नहीं, मैं, मैं, मैं बहुत ख़राब गाता हूँ।
नहीं, नहीं।
<laughs> गहरा गाता हूँ।
हाँ, मैं, मैं रैप में है वो तो, मतलब वो आग निकलती।
हम्म।
चलिए, आज मुद्दा सीरियस है, हम रैप नहीं गवाएंगे हम आपसे, बिल्कुल।
बिल्कुल,
पर जाते जाते अ, क्या कहना चाहेंगे लोगों से कि आपकी फिल्म से क्यों जुड़ना ज़रूरी है?
ये एक ज़रूरी फिल्म है और आ, कलाकार की ताकत दर्शक होता है, एक फिल्म की ताकत दर्शक होता है। तो आप जाइए और थोड़ी ताकत दीजिए, ये फिल्म देखिए, एक ज़रूरी फिल्म है और आपको पसंद आए तो लिखिए और अपने आसपास लोगों को बताइए भी।
जी, पूजा।
ये एक बहुत गहरी फिल्म है, लोगों के दिल तक छू जाने वाली फिल्म है, जो आज के अभी तक जितना भी फिल्म्स बन रही हैं उस फिल्म जैसी तो बिल्कुल नहीं है। बहुत ही अलग है और बहुत अच्छे से इसको बनाया गया है और हमारे हमने अपने दिलो जान सब सब डाला है इस फिल्म में, तो प्लीज़ इस फिल्म को बहुत प्यार दीजिए और सब जाइए।
मनीष सर।
ये पूजा की पहली फिल्म है और विनीत साहब ने ज़बरदस्त काम किया है जैसा वो करते हैं, और फिल्म अच्छी बन पड़ी है।
और सर की डायरेक्टोरियल भी ये पहली फिल्म, डायरेक्टोरियल डेब्यू है।
हाँ, मेरी पहली फिल्म एज ए डायरेक्टर। तो आपसे निवेदन है कि आप आएँ सिनेमा हॉल में, ज़रूर देखें इस फिल्म को, और अच्छा लगे तो आप हमें बताएं और लोगों को बताएं और ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसे देखें।
जी,
तो आप ज़रूर जाएं और देखें। ये लाइक हमारे लिए ओपनिंग डिस्काउंट है, आप जाएं और देखें।
वाह, बहुत बहुत शुक्रिया सर, आप सभी ने अपने कीमती समय में से कुछ समय हमें भी दिया बात करने का।
धन्यवाद।
और इसी के साथ आपसे भी इजाज़त लेना चाहूँगी और जाते जाते कहूँगी कि फिल्म से ज़रूर जुड़िए, ज़रूर देखिए, ज़रूर शेयर कीजिए। नमस्कार।